नमस्कार, हिमाचल बुलेटिन में आपका स्वागत है। कोरोना के खिलाफ जीतेंगे हम यह लड़ाई, टीका लगवाने में ही है सबकी भलाई। 18 वर्ष से अधिक आयु के व्यक्ति टीकाकरण के लिए पंजीकरण करवाएँ। पंजीकरण के लिए www.cowin.gov.in अथवा self registration dot CoWIN dot G O V dot in पर लॉग इन कर अपना मोबाइल नंबर दर्ज करें। मोबाइल पर प्राप्त ओटीपी नंबर दर्ज करें और सत्यापित करें। फॉर्म के अनुसार विवरण भरें और स्वयं को पंजीकृत करें। टीकाकरण के उपरांत भी तीन बहुमूल्य नियम अवश्य अपनाएँ। हमेशा मास्क पहनें, अपने हाथ साबुन और पानी से नियमित तौर पर अच्छी तरह धोएँ, दूसरों से उचित दूरी बनाकर रखें। अब पेश है आज के समाचार। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने हिमाचल प्रदेश के सीमावर्ती क्षेत्रों में तीन पुलों को समर्पित करने के लिए केंद्रीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह का आभार व्यक्त किया है। केंद्रीय रक्षा मंत्री ने आज पूर्वी लद्दाख के कुनग्याम से देश के आठ राज्यों में सीमा सड़क संगठन द्वारा निर्मित तिरसठ पुलों का वर्चुअल माध्यम से लोकार्पण किया, जिनमें से तीन पुल हिमाचल प्रदेश में स्थित है। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि हिमाचल के लिए समर्पित तीनों पुल महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि वे राज्य के उन दुर्गम क्षेत्रों को संपर्क सुविधा प्रदान करते हैं, जहाँ देश की सेना और अर्धसैनिक बल तैनात है। उन्होंने कहा कि पवारी पूह सड़क पर चार करोड़ सत्ताईस लाख रुपए की लागत से निर्मित पांगी पुल पूरे वर्ष संपर्क सुविधा प्रदान करेगा, जिससे सैनिकों का मनोबल भी बढ़ेगा। मुख्यमंत्री ने कहा कि किरण खड़ पर पाँच करोड़ पचपन लाख रुपए की लागत से पुल का निर्माण किया गया है। यह पुल संपर्क सुविधा सुनिश्चित करने के साथ साथ सैनिकों के लिए विभिन्न सामग्री की निर्बाध आपूर्ति करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। उन्होंने कहा कि यह पुल क्षेत्र में कृषि गतिविधियों को बढ़ावा देने के साथ साथ सामाजिक व आर्थिक विकास में भी सहायक सिद्ध होगा। उन्होंने कहा कि पूह कौरिक सड़क पर दो करोड़ सोलह लाख रुपए की लागत से निर्मित तीस मीटर लंबा टाइटन पुल सीमावर्ती क्षेत्र में निर्बाध आपूर्ति सुनिश्चित करेगा। उन्होंने कहा कि यह सड़क भारत व चीन सीमा पर तैनात सैनिकों के लिए जीवन रेखा का काम करती है। राज्यपाल श्री बंडारू दत्तात्रेय, मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर और हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति एल नारायण स्वामी की उपस्थिति में आज राजभवन में हिमाचल प्रदेश पुलिस और राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय शिमला के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। श्री जयराम ठाकुर ने इस अवसर पर अपने संबोधन में कहा कि यह समझौता ज्ञापन राज्य पुलिस और विद्यार्थियों, विभिन्न संकायों तथा हिमाचल प्रदेश विधि विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं के बीच संस्थागत संचार का प्रभावी माध्यम साबित होगा। उन्होंने कहा कि इससे पूर्व हिमाचल पुलिस ने आईआईटी मंडी के साथ भी समझौता ज्ञापन हस्ताक्षरित किया था, जिसके परिणाम स्वरूप पुलिस ने कानून एवं व्यवस्था बनाए रखने, यातायात प्रबंधन और महिलाओं के विरुद्ध अपराध रोकने के लिए भावी सूचक रणनीति को अपनाया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि पुलिस लॉ इंटरैक्शन फोरम न्यायालयों द्वारा दिए जाने वाले निर्णयों और उनकी वैधिक परिभाषा को समझने में पुलिसकर्मियों की सहायता करेगा तथा दोनों संगठनों के मध्य एक सहयोगी व्यवस्था स्थापित करने में सफल होगा।
श्री जयराम ठाकुर ने प्रदेश पुलिस के कार्य की सराहना करते हुए कहा कि जिला शिमला के पुलिस थाना चौपाल को वर्ष 2018 में देश के प्रथम 10 पुलिस थानों में शामिल किया गया था। इसी वर्ष हिमाचल पुलिस को जिला कुल्लू में प्रतिभागी कार्यक्रम के लिए स्कॉच अवार्ड से सम्मानित किया गया था। आरएडीएमएस प्रोजेक्ट के लिए वर्ष 2018 में एफआईसीसीआई द्वारा भी हिमाचल पुलिस को सम्मानित किया गया। मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर ने कोविड 19 की दूसरी लहर के बीच देश के लिए राहत पैकेज की घोषणा करने के लिए केंद्रीय वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमण और केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट मामलों के राज्य मंत्री श्री अनुराग ठाकुर का धन्यवाद किया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि कोविड 19 से प्रभावित क्षेत्रों के लिए एक दशमलव एक लाख करोड़ रुपए की ऋण गारंटी योजना का पैकेज महामारी से बुरी तरह प्रभावित अर्थव्यवस्था को पुनर्जीवित करने की दिशा में नई गति प्रदान करेगा। श्री जयराम ठाकुर ने कहा कि सूक्ष्म वित्तीय संस्थानों के माध्यम से छोटे कर्जदारों को ऋण प्रदान करने के लिए शुरू की गई नई क्रेडिट गारंटी योजना व्यक्तिगत रूप से और छोटे उद्यमियों को सहायता प्रदान करने में एक बड़ा कदम साबित होगी। उन्होंने कहा कि 100 प्रतिशत गारंटी ऋण के साथ पर्यटन को पुनर्जीवित करने की नई योजना से होटल व्यवसायियों को अपना व्यवसाय सुचारू रूप से चलाने में काफी मदद मिलेगी। मुख्यमंत्री ने आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना को 30 जून 2021 से 31 मार्च 2022 तक बढ़ाने के लिए भी केंद्र सरकार का धन्यवाद किया है। उन्होंने सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए 23,220 करोड़ रुपए आवंटित करने के लिए केंद्र सरकार का धन्यवाद किया, जिसमें शिशु एवं बाल देखभाल पर विशेष ध्यान दिया गया है। संत श्री आशाराम जी बापू आश्रम ट्रस्ट बिलासपुर के ट्रस्टी डॉक्टर आर के शर्मा ने Himachal Pradesh Covid 19 solidarity response fund के लिए मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर को आज शिमला में एक लाख रुपए का चेक भेंट किया। मुख्यमंत्री ने इस पुनीत कार्य के लिए ट्रस्ट का धन्यवाद करते हुए कहा कि यह अंशदान जरूरतमंद लोगों की सहायता करने में सहायक सिद्ध होगा। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा दोपहर दो बजे जारी बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में कोरोना संक्रमण की जांच के लिए आज छह सौ छिहत्तर लोगों के सैंपल लिए गए, जिनमें से एक सौ तिरासी लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव पाई गई है, जबकि चार सौ छियासी लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है। अभी तक तेईस लाख अट्ठानवे हजार छह सौ छियानवे लोगों की जांच की जा चुकी है, जिनमें से इक्कीस लाख छियानवे हजार पाँच सौ आठ सैंपल की जांच नेगेटिव पाई गई है। प्रदेश में कुल दो लाख एक हजार छह सौ बयासी लोगों में कोरोना वायरस के संक्रमण की पुष्टि हुई है, जिनमें से एक लाख छियानवे हजार छह सौ तेईस लोग इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और एक हजार पाँच सौ उनहत्तर व्यक्ति उपचाराधीन है। Himachal Bulletin देखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel DPR Himachal, follow करें Twitter at D P R H P, like करें Facebook page information and public relations department Himachal Pradesh, visit करें website W W W dot Himachal P R dot G O V dot in. इस अंक में इतना ही, कल फिर होगी मुलाकात। दीजिए इजाजत, नमस्कार।